बुधवार को पूर्वी नागपुर के नंदनवन परिसर के श्री कृष्ण नगर चौक स्थित डेकोरेशन गोदाम में आग लगने से परिसर में हलचल मच गई। इस आग में किसी के हताहत की कोई खबर नहीं है, लेकिन लाखों के नुकसान की बात कही जा रही है। मार्च का महीना खत्म होते होते विदर्भ के कई जिलों में पारा बयालीस डिग्री के आसपास पहुंच गया है। गर्मी बढ़ने के साथ आग के मामले भी बढ़ने लगे हैं। सोमवार को ही तीन जगहों पर भीषण आग लगने से काफी नुकसान हुआ था। वहीं इन दिनों कोरोना के प्रकोप के चलते सभी सार्वजनिक कार्यक्रम ठप पड़े हैं। ऐसे में इस तरह का आर्थिक नुकसान असहनीय है। हालांकि अब तक यह स्पष्ट नहीं हो पाया है कि आग कैसे लगी, लेकिन आग इतनी भीषण थी कि दूर से ही इसके लपटे और काला धुआं नजर आ रहा था। आग की लपटें देख लोगों ने तुरंत दमकल विभाग को इसकी सूचना दी गई। आग बुझाने के लिए चार से अधिक दमकल गाड़ियों को घटनास्थल पर भेजा गया। दमकल विभाग द्वारा आग बुझाने के लिए प्रयास किए जा रहे हैं। आग लगने का कारण अभी तक स्पष्ट नहीं है। फिलहाल किसी के हताहत होने की कोई सूचना नहीं है, लेकिन डेकोरेशन के सामान का नुकसान होने की बात कही जा रही है। कैमरा पर्सन अखिलेश भारद्वाज के साथ अभिषेक पानसे की रिपोर्ट।